मैं शहीद भीमा मंडावी और हमारे चार जवानों को भी आदर पुर्वक्स्त धास्वन अर्पिट करता हूँ लोग तंत्र की रक्षा के लिए जो बलिदान आपने दिया है उसको ये देश हमेशा हमेशा याद रखेगा साथियों ये दुर्भागे पुर्ण है कि हमला उसक्षेत्र में हुआ जहां नक्सलियों के प्रभाव को बहुत कम किया जा चुका था सवाल ये कि आखिर ऐसा क्यों हुआ आपको याद होगा जब विधान सबा चुनाव के दवरान मैं यहां आया था तब मैंने कॉंग्रेस के नेताओं के बयानों की तरफ तब नक्सलियों को क्रांती कारी बताने का एक दौर कॉंग्रेस के भीतर चल पड़ा था नक्सलियों को क्रांती कारी कह रहे थे आज जो यहां हो रहा है वो कॉंग्रेस ध्वारा नक्सलियों का होसला बढ़ाये जाने की बज़से ही हो रहा है भाईयों भाणों आखिर ये कैसी राजनीती है एक तरफ हमारे जवान पुरे देश की रक्षा और सुरक्षा में जूटे है आदिवासी राकों में पिछले राकों में नई सडके बने रेल नाइने बीछे गाउं गाउं बिजली पानी पहुँचे गाउं गाउं में मोबाइल का नेटवर्क पहुँचे उद्योग धुन्ने लगे इसके लिए हम सभी दिन रात लगे है वही दूसरी तरफ फिर से प्रदेश को हिंसा के भयानक दौर में धकेले की साजीस चल नहीं है नक्सरियों मावो वादियों के इन समर्फकों से आपको सावधान रहने की जरूरत है